Living room का सब से एहम furniture है Sofa या Couch आपका जादा से जादा family time बितता है living room में और वो भी इस sofa पे घर में महमान आते है, आप उनको host करते है उनके साथ time बिताते है वो भी जादा तर living room में बिताते है वो भी इसी sofa पे बिताते है फिर चाहे वो single sitter हो, two sitter हो, three sitter हो ये जो sofa है आपके living room में ये welcoming, comfortable और relaxing होना ज़रूरी है इस वीडियो में हम देखेंगे कि IKEA के sofa collection से आप कैसे stylish और comfortable sofa चुनते हैं साथ में हैं architect's recommendation जो आपका sofa selection बनाएगा बहुत ही आसान तो चलो शुरू करते हैं मैं हूं architect सचित और welcome to our career homes IKEA का sofa collection काफी wide है इसमें है single sitter sofa, two sitter sofa, three sitter sofa साथ में है side lounge, foot stools बहुत सारी variety है इसमें जो entry level का sofa है न वो है gladstone two sitter sofa सोफा थोड़ा चोटा है पर यह सिर्फ 9,990 रुपए गाए इसके बाद आता है Hemling's bed two sitter sofa जो glad stat से थोड़ा बड़ा है और इसकी कीमत है 13,490 रुपए यह दोनों में बहुत ही basic type के विकल्प हैं अगर आप अच्छा कासा वक्त living room में बिताते हैं तो मेरा सजेशन है कि आप उम्रा रीड या इससे बड़िया जो सोफ़े है उनी विकल्पों का विचार करें उम्रा रीड को sitter sofa है 16,990 रुपए का और इसका साइज है 134 cm by 83 cm उम्रा रीड single sitter sofa है 11,990 रुपए का और इसका जो 3 sitter sofa है उसकी कीमत है 29,990 रुपए आप अगर लीविंग रूम में थोड़ा ही वक्त बिताते हैं बहुत ज़्यादा comfort आपको ज़रूरी नहीं है तो आप लीना नास सोफ़े के बारे में भी सोच सकते हैं लीना नास डिखने में काफी elegant है यह जो 2 sitter sofa है यह आपको मिलेगा 19,990 रुपए में और इसका जो 3 sitter sofa है उसकी कीमत है 27,490 रुपए लीना नास 3 sitter sofa चेज के साथ भी आता है यह थोड़ी different variety है अगर आपको चेज वाला सोफ़ा लेना है और आपका budget थोड़ा tight है तो आप लीना नास के बारे में ज़रूर सोच सकते हैं इसकी कीमत है 34,490 रुपए चेज वाले सोफ़े की अगर आपको थोड़ा formal दिखने वाला सोफ़ा चाहिए इसमें fabrics के बहुत सारे option हो तो वो है clip and sofa सिर्फ फैबरी की नहीं यह सोफ़ा लेदर में भी available है टू सीटर clip and leather सोफ़े कीमत है 26,990 रुपए इसमें fabric के जो सोफ़े है जो टू सीटर सोफ़े है उसकी कीमत जाएगी 22,000 से 25,000 रुपए के बीच में और ये टू सीटर सोफ़े की साइज है 180 cm by 88 cm by 66 cm मेरे हिसाब से clip and sofa में खामिया है और वो है इसकी backrest इसकी backrest की height है 66 cm मतलब ये backrest बहुत जादा बड़ी नहीं है तो बहुत देर बैठने के लिए शायद ये sofa उतना comfortable ना हो IKEA के तीन ऐसे sofa है जो बैठने के लिए काफी comfortable है इंट्रेस्टिंग बात ये है कि उपर उपर से ये दिखते बहुत ही सरीके है पर इनके sizes और कीमत में काफी अंतर है ये तीन सोफ़े है गैमल बीन, इक टॉर्प और ग्रॉन लिड तीनों सोफ़े में जो एक common चीज है वो है इसका classical दिखने वाला round shape handrest इन तीनों सोफ़े में गैमल बीन सोफ़े का size थोड़ा चोटा है इसका जो size है टू सीटर सोफ़े का size आएगा 146 by 91 by 82 और इसकी कीमत है 17,990 रुपे ये सोफ़ा लेदर में भी available है लेदर वाला सोफ़ा थोड़ा महंगा है उसकी कीमत है 21,990 रुपे बट ये सोफ़ा काफी comfortable है गैमल बीन सिंगल सीटर सोफ़ा जो fabric में है वो आपको मिलेगा 12,990 रुपे में और अगर ये ही सोफ़ा आप लेदर में लेते है तो उसकी कीमत जाएगी 14,990 इस सोफ़े की size है 91 cm by 91 cm by 82 cm गैमल बीन का जो 3 सीटर सोफ़ा है उसकी कीमत है 20,990 रुपे और इसकी size है 201 cm by 91 cm by 82 cm यही सोफ़ा लेदर में अगर आप लेने को जाएगी तो वो आपको मिलेगा 25,990 रुपे में अगर आप budget में एक comfortable सोफ़ा धून रहे है तो मेरा recommendation है कि गैमल बीन सोफ़ा ये एक अच्छा विकल्प है आप इसके बारे में जरूर सोचिए हमारा अगला सोफ़ा है इक टॉर्प सोफ़ा अगर आप थोड़ा दूर से देखोगे न तो गैमल बीन और इक टॉर्प इसमें ज्यादा फरक नहीं दिखेगा पर असल में इसमें फरक है जो इक टॉर्प सोफ़ा है इसका अंडर स्ट्रक्चर थोड़ा अलग है इस सोफ़े में आपको सोफ़े के पैर नहीं दिखेंगे नीचे तक आपको दिखेगा फैबरिक साइज में भी यह थोड़ा बड़ा है और इसकी कीमत भी गैमल बीन सोफिस से ज्यादा है इक टॉर्प का जो सिंगल सीटर सोफ़ा है वो है 104 cm by 88 cm का और इसकी कीमत है 17,990 रुपय इक टॉर्प का जो डबल सीटर सोफ़ा है इसकी साइज है 182 cm by 92 cm इक टॉर्प का जो थ्री सीटर सोफा है वो है 288 cm by 88 cm और इसकी कीमत है 25,000 से 28,000 यह कीमत बदलेगी जैसे आप फैब्रिक चूस करते हो उस पे यह डिपेंड करते है गैमल बीन सोफा और इक टॉर्प सोफिय जैसा ही दिखने वाला और उससे काफी महेंगा और बहुत ज्यादा कमफर्टेबल ऐसा जो सोफा है उसका नाम है ग्रॉनलडीन डबल सिटर सोफा है यह सोफा साइज में भी बड़ा है यह है 177 cm by 98 cm by 104 cm का इसमें भी वही क्लासिकल राउंड आर्मरेस्ट वाला डिजाइन है और यह सोफा आपको मिलेगा 46,990 रूपीज में आइकिया कलेक्शन का अगला सोफा है विमले सोफा स्ट्रेट लाइन, मिनिमलिस्टिक डिजाइन और दिखने में थोड़ा फॉर्मल पर बैटने के लिए सूपर कमफर्टेबल यह सोफा भी टू सिटर और त्री सिटर में अवेलेबल है विमले सोफा का जो टू सिटर 43,000 से 45,000 के बीच में विमले का जो ट्री सिटर सोफा है वो है 241 सेंटिमेटर पाइ 98 सेंटिमेटर पाइ 83 सेंटिमेटर और डिपेंडिंग आप कौन सा फाब्रिक करते हो इसकी कीमत जाएगी लगबग 53,000 से 60,000 के बीच में यह सोफी की दूसरी खासी है दिये है कि इसका जो हैंड्रेस्ट है यह काफी वाइड है तो पार्टी टाइम में बहुत ज्यादा लोग लिविंग रूम में आते हैं तो इसमें आप बैट भी सकते हैं मेरे रेकमेंडेशन से अगर आप लिविंग रूम में थोड़ा फॉर्मल लुक चाहते हैं तो आप विमले सोफा के पारे में जरूर सोछी अगर आपको लिविंग रूम में फॉर्मल लुक नहीं चाहिए थोड़ा इंफॉर्मल लुक चाहिए कोई कर्व लाइज़ा वाला सोफा चाहिए材 तो वह सोफा है विन लिडन ये सोफा जो टू सीटर सोफा है ये आपको मिलेगा अराउंड 35,000 रूपीज में इसमें अगर आप लेदर का सोफा लेते हो तो वो थोड़ा महेंगा जाएगा विन लिडन सोफा साइज है 163 cm by 97 cm by 68 cm बैटने के लिए ये भी काफी कमफरेटेबल है अगर आप लिविंग रूम में थोड़ा रिच लूप डालना चाहते है थोड़ा विजुल पंच आपको चाहिए लिविंग रूम में और दिखने में भी वो काफी रिच दिखे तो उसके लिए है लैंड स्क्रोना सोफा ये सोफा सिंगल सिटर में अविलेबल है इसका डबल सिटर सोफा भी अविलेबल है और ये थ्री सिटर सोफा विच चेज साथ में फूट स्टूर ये भी इसमें मिलेगा लैंड स्क्रोना सोफा दिखने में बहुत ही शानदार है और बैटने के लिए बहुत ही कमफर्टेबल इस सोफे पे आप कलरफूल प्रोपिलोस डालिए और इसको और इंट्रेस्टिंग बनाईए ये सोफा आपको मिलेगा ग्रे, मिन्ट और डार्क लू कलर में मेरे हिसाब से ये सोफा आपकी लिविंग रूम की शान जरूर बढ़ाएगा लैंड स्क्रोना का सिंगल सीटर सोफा जाएगा 91 सेंटिमेटर बाइ 92 सेंटिमेटर बाइ 81 सेंटिमेटर का और इसकी कीमत है लगबग 30,000 रुपीज 30,000 रुपया और लैंड स्क्रोना का जो डबल सीटर सोफा है वो है 164 सेंटिमेटर बाइ 89 सेंटिमेटर बाइ 78 सेंटिमेटर का और इसकी कीमत है एप्रोक्जिमेटली 50,000 लैंड स्क्रोना का जो 3 सीटर सोफा है जो चेस के साथ है इसका जो प्राइज है वो है अराउंड 84,000 रूपीज इस सोफे का फाब्रिक भी बहुत ही इंट्रेस्टिंग है टच करके देखिए ये काफी कमफर्टेबल है ये तो हो गए आईकिया के सारे फॉर्मल और इन्फॉर्मल लुकिंग सोफे पर अगर आपको कुछ थोड़ा और भी हटके चाहिए थोड़ा सा सेमी फॉर्मल चाहिए थोड़ा सा इंगलिश स्टाइल में चाहिए तो उसके लिए है स्टॉक सुन सोफा ये जो सोफा है ये डिजाइन में थोड़ा डिफरेंट है इस सोफे का जो बैटने का एरिया है जो चोड़ाई है पुड़ी जादा है उसे यह काफी comfortable भी लगता है Stocksum Sofa जो है Single Seater Sofa उसकी साइज है 92 cm x 97 cm x 84 cm और इसकी कीमत है लगबग 33,000 रुपीज Stocksum Sofa का जो 3-seater Sofa है वो जाएगा 199 cm x 97 cm x 84 cm और इसकी कीमत है approximately 48,000 रुपीज यह सारे होगे IKEA के conventional टाइप के साइज अगर आपको कुछ और modern है थोड़ा हटकी थोड़ा ज्यादा contemporary चाहिए तो उसके लिए है Soderham Sofa Actually यह Sofa तीन पीसेस से बनता है इसका corner section, chase lounge और arm rest आप तीनों का combination करके आपके हिसाब से आपको जैसे design चाहिए वैसे बना सकते होगे इसमें भी वो आपको Scandinavian Minimalistic Beauty नजर आएगी इसके जो legs है वो stainless steel के है और उसमें एक प्रकार का floating effect है अगर आपके living room को आपको एकदम modern, contemporary, minimalist look देना है तो उसके लिए मैं recommend करूँगा आप Soderham Sofa का ज़रूर व्यूब कीजिए Soderham Sofa जिसका corner section है वो आएगा 99 cm x 99 cm x 83 cm का इसकी कीमत रहेगी 34,000 रूपीज Soderham का जो chaise lounge है जो लंबा वाला chaise है जिस पे आप पैर relax करके बैठ सकते है उसका size है 151 cm x 93 cm x 69 cm और ये आपको आएगा 32,000 रूपीज में साथ में आएगी armrest ये आपकी design के उपर है आपको कितनी armrest लगेगी और ये 6 cm x 82 cm x 53 cm की armrest है एक armrest आपको लगबग 5000 रूपे में आएगी तो आप आपका freedom execute कीजिए और आपको जैसे चाहिए वैसे इस सोफ्यों का उप्योग करके आपका living room में sitting arrangement बना है इसके contemporary और modular look के कारण मैं सोडर हम सोफे को आर्किटेक्स recommendation में डाल रहा हूँ सोफा ले लिया अब और क्या लेना चाहिए सोफे के साथ आप footrest लेना भी consider कर सकते हो काफी सारे footrest की variety available है अगर आप कोई एक typical sofa choose करते हो तो उसके साथ matching footrest भी मिलेगी इस footrest का उप्योग काफी है अगर आपको relax करना है तो आप इस पे पेर डाल के आराम से relax कर सकते हो या कोई एक guest आता है पार्टी में लोग जादा हो गए तो इस पे बैठ सकते हो ये था IKEA का sofa collection आर्किटेक्स recommendation के साथ मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको sofa selection में उप्योग में आएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आर्कीरियर होम्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए लोग तो आपको जरूर सब्सक्राइब कीजिए बादाब कीजिए वीडियो आपको में आपको आपको जरूर से लोगगा